क्या आप अक्सर ओवरथिंक करते हैं? क्या आप अक्सर अपने ख्यालों में गुम रहते हैं? क्या आप अक्सर अपने ही एक विचार को बार बार सोचते रहते हैं? क्या आपको नींद आने में परेशानी होती है? क्या आपको ऐसा लगता है कि आपका मन कभी शांत नहीं होता है और हमेशा ही आपके दिमाग में कोई ख्याल, कोई विचार चल रहे होते हैं? तो आप भी ओवर थिंकिंग के शिकार हो सकते हैं। Welcome to yet another episode of Healthy Ho. आज हम बात करेंगे ओवर थिंकिंग के बारे में। ओवर थिंकिंग क्या होता है? अगर एक बहुत सिंपली हम बात करें, ओवर थिंकिंग ज़्यादा सोचने को हम ओवर थिंकिंग की बीमारी कहते हैं। पर क्या ये ऐसी चीज़ है जो खाली एक किसी इंसान को बीमार होना पड़ता है, या क्या ये एक बीमारी का कारण है, क्या ये एक बीमारी की निशानी है? चलिए आज बात करके देखते हैं, समझ के देखते हैं कि ये ओवर थिंकिंग या ज़्यादा सोचना होता क्या है। अक्सर हम सब ऐसे मकाम पे होते हैं या सिचुएशंस में होते हैं लाइफ में जहाँ पे हम एक प्रॉब्लम को लेके बार बार सोचते रहते हैं। फिर धीरे धीरे क्या होता है, ये जो एक प्रॉब्लम के बारे में हम सोच रहे होते हैं, इसको हम बार बार उसी सर्कल्स में रिपीट करते रहते हैं और उसको एक हैबिट बना देते हैं। तो जब ये चीज़ हमारी एक हैबिट बन जाती है तो वही सेम विचार या कोई और विचार भी उन्हीं सेम साइकिल्स में लूप करता रहता है। तो अगर हम पूछें या अगर हम देखें कि क्या ओवर थिंकिंग एक बीमारी है, तो overthinking in itself is not yet a diagnosed disorder, यानी कि ओवर थिंकिंग अपने आप में एक बीमारी नहीं है, लेकिन ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा, बहुत सारी मेंटल इलनेसेस या यानी कि दिमागी बीमारियों का कारण भी हो सकता है और एक निशानी भी हो सकती है कि आपको कोई मानसिक दुविधा हो रही है। जैसे कि अक्सर जो इन जिन लोगों को डिप्रेशन होता है, एंजाइटी होती है या बहुत ज़्यादा दुख लगता है या कोई और कारण की बीमारियाँ होती हैं, उससे उनको बहुत बार वो सेम चीज़ों के बारे में सोचते रहते हैं, उनका मन उन्हीं साइकिल्स में रिपीट करता रहता है। और कई केसेस में क्या होता है, जहाँ पे एक इंसान बहुत सोचता है, वो भी डिप्रेशन या एंजाइटी का कारण बनना शुरू हो जाता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आता है कि हम ओवरथिंक करते क्यों हैं? क्या हमारे अपने हाथ में होता है या क्या हमें कोई बीमारी होती है इसलिए हम करते हैं ओवरथिंक? ओवरथिंक एक बहुत कॉमन चीज़ है जो कि हम सब में एक टेंडेंसी होती है, एक क्षमता होती है वो चीज़ को एक्सपीरियंस करने की। क्या होता है कि जब, लेकिन जब कोई प्रॉब्लम आ जाती है कई बार लोगों के, तो वो उस प्रॉब्लम के अंदर वही गुम हो जाते हैं।
अगर हम एक सिंपल रीज़न देखा जाए कि एक लोग ओवर थिंक करते क्यों हैं, इसलिए करते हैं क्योंकि ये ब्रेन का अपना एक मेथड होता है कोप करने का। हमारे ब्रेन को एक एंक्शियस सिचुएशन अच्छी नहीं लगती है, एक एंजाइटी सिचुएशन अच्छी नहीं लगती है, तो ब्रेन एक अपने आप को एनालिसिस मोड में डाल देता है, जहाँ पे वो अलग अलग चीज़ों को एक्सपीरियंस करके देखता है या परम्यूटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस बना के देखता है कि अगर ये हुआ तो क्या होगा, अगर वो हुआ तो क्या होगा। एंड इस चीज़ को हम सोच सोच के हम उसी सर्कल्स में घूमते रहते हैं। लेकिन शुरू में हो सकता है कि हमें लगे कि अच्छा हमारा एंजाइटी रिड्यूस हो रहा है क्योंकि हम सारे ऑप्शंस को वे कर रहे हैं, लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट ख्याल यहाँ पे ये भी रखने का ज़रूरी है, ये जो ओवर थिंकिंग होती है ये हमें एक्शन मोड में आना आने से रोकती है। तो हम प्रॉब्लम्स के बारे में तो सोचते रहते हैं, लेकिन जो एक्शन मोड में कि हम उसका सोल्यूशन क्या है उस डायरेक्शन में जाने से हमें रोकती है। सो, अब हमें बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझना कि हम इस ओवर थिंकिंग का कर क्या सकते हैं। क्या इसका कोई क्योर है? क्या हम इसको ठीक कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको कहा कि ओवर थिंकिंग एक बीमारी नहीं है, वैसे ही हम उस चीज़ को रोक के एक आगे कॉम्प्लिकेशन आने से, एक आगे बीमारी बनने से बिल्कुल रोक सकते हैं। कई टिप्स जो आप लोग को बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप है कि आप जब भी ओवर थिंक कर रहे हैं या आपको लगे कि आप ओवर थिंक कर रहे हो, अपने पैटर्न्स को और अपने ट्रिगर्स को रिकग्नाइज़ करिए। रिकग्नाइज़ करिए कि वो क्या चीज़ें हैं जो आपको ओवर थिंकिंग के साइकिल्स में घुमा देती हैं, या आपका क्या ऐसे किन समय पे, किन सिचुएशंस में आप ओवर थिंक करते हैं। तो अपने पैटर्न्स को और अपने ट्रिगर्स को रिकग्नाइज़ करिए। दूसरी चीज़ है, आप ट्राई कर सकते हैं थॉट डिले करना। थॉट डिले का मतलब ये होता है कि जब आपको विचार आ रहा हो अपने माइंड में, तो आप उसको थोड़े समय के लिए अपने माइंड को ट्रेन कर सकते हैं कि मैं अभी नहीं, मैं दो घंटे बाद सोचूंगा इस बारे में। तो उससे क्या होता है कि हम जब दो घंटे के बाद अपने माइंड को उस डायरेक्शन में लेके जाते हैं तो उस चीज़ की इंटेंसिटी कम हो जाती है। इसको कॉन्शियस माइंड ट्रेनिंग कहते हैं। शुरू में आसान नहीं लगता, but with time, with practice अपने आप हम देखते हैं कि ये एक्सरसाइज बहुत आसान होती रहती है। एक और चीज़ जो आप करके देख सकते हैं कि आप अपने, कभी भी आपको लगे आप ओवर थिंक कर रहे हैं, आप उठ के वो पैटर्न को ब्रेक करिए। यानी कि जैसे अगर आप एक कमरे में बैठे हैं, अपने बेड पे लेटे हैं या बैठे हैं और आपको कोई विचार आ रहे हैं बार बार, खड़े होइए, बाहर निकले कमरे के, एक गिलास पानी का पीकर वापस आ जाइए। उससे क्या होगा, जो आपका थॉट चेन है वो ब्रेक होगा एंड उससे आपका जो स्पाइरल में, जो डाउनवर्ड स्पाइरल, जैसे कि एक दलदल में जैसे हम नीचे फंसते रहते हैं, वो चीज़ को आपका वो उस समय के लिए ब्रेक करेगा।
उसके अलावा अगर आपको कभी भी लगे कि आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंक कर रहे हो, अपने आप को लॉजिकली डिस्प्यूट करके देखो। लॉजिकली डिस्प्यूट का ये मतलब होता है कि आपके जो थॉट्स आ रहे हैं उनको अपने आप को पूछिए कि क्या ये जो थॉट है ये लॉजिकल है या नहीं है। मानिए शायद मेरे को हो सकता है एक थॉट आ रहा हो कि शायद मैं चलते चलते गिर जाऊंगी, तो इसको मेरे को थॉट इसको लॉजिकली डिस्प्यूट करना है कि अगर मैं इतने सालों से चलते चलते नहीं गिरी तो अब मैं क्यों गिरूंगी, और अगर गिर भी गई तो पहले भी तो छोटे होते गिरे हैं और हम संभल गए हैं, तो अब क्यों नहीं। तो वो तरीके से हमें अपने आप को लॉजिकली डिस्प्यूट करके देखना है। और आखिर में अगर आपको लगता है फिर भी आपके थॉट्स बहुत ज़्यादा आपके मन में आ रहे हैं, फिर भी आपको लग रहा है आप अपने थॉट्स को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, तो please speak to a professional. एक साइकोलॉजिस्ट के पास जाइए जिससे अपने मन की आप बात करिए और उनसे ये प्रॉब्लम अपनी डिस्कस करिए, सो that अगर कोई डीपर लेयर्स हैं या कोई डीपर इश्यूज़ हैं जिन वजह से आप ओवर थिंक कर रहे हैं, वो आपको रिकग्नाइज़ कर सकते हैं और उस पैटर्न को वहीं पे ब्रेक कर सकते हैं।